हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सभी प्यारे बच्चे स्वस्थ हो गए और मस्त हो गए। तो बच्चों, आप में से बहुत सारे लोग परेशान थे कि मैम HALF YEARLY EXAMS पास आ गए हैं और मैं बहुत टेंशन हो रही है। बच्चों, पहली चीज तो ये कि आप सब में से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो HALF YEARLY के लिए टेंशन भी ले रहे हैं और कुछ तो ऐसे बोल रहे हैं कि यार HALF YEARLY को क्या ही करना है, है ना। यानी कि बहुत सारे बच्चे HALF YEARLY को सीरियस नहीं ले रहे होंगे। तो जो लोग HALF YEARLY को सीरियस नहीं ले रहे होंगे बेटा, यही सबसे पहला और बेटा बेस्ट तरीका है आपके बैकलॉग को क्लियर करने का। जब बच्चों हमारे ऊपर प्रेशर होता है तो हम ऑब्वियसली हमारी एफिशिएंसी बढ़ जाती है, हम ज़्यादा पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। तो बच्चों HALF YEARLY EXAMS को बेटा आपको एक सुनहरा मौका समझना है कि यार यस, ये एक मौका है जिसमें अपने बैकलॉग को क्लियर कर सकता हूं और मुझे पता भी चल जाएगा कि मेरी जो है इलेवेंथ में तैयारी किस तरह की, मेरा लेवल किस तरह का है। तो बच्चों HALF YEARLY EXAMS को सभी को बहुत ही सीरियस लेने की ज़रूरत है। बच्चों सेकंड थिंग ये कि आप में से बहुत सारे लोगों के जो एग्जाम्स हैं वो अभी या तो स्टार्टिंग ऑफ सितंबर में स्टार्ट हो रहे होंगे, नहीं तो 15 से 25 के बीच में आपके पहले HALF YEARLY EXAM हो जाएंगे। अब दिन तो हमारे पास 15 है, मान लो 15 ही दिन मान के मैं चल रही हूँ। अब इन 15 दिनों में किस तरह से पढ़ा जाए कि इस HALF YEARLY EXAM में हम टॉप करें और इस 15 दिन में हम कैसे जो है पिछले 4 से 5 महीनों का सिलेबस कवर करेंगे। बच्चे इसके लिए मैं आपको आज बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें बताने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बेटा देखिए, सबसे पहली और सबसे खास इंपॉर्टेंट बात बच्चों ये है कि आपको बेटा सबसे पहले तो अपना सब्जेक्ट वाइज बेटा क्या करना बेटा, आप सभी को सब्जेक्ट वाइज अपना सिलेबस है ना, ये आपको पता होना चाहिए कि यार मेरा HALF YEARLY में जो है सिलेबस कितना आ रहा है। या फिर, अ, जैसे मान लो फिजिक्स में हो सकता है कि आपके 4 चैप्टर आ रहे हो स्टार्टिंग के, केमिस्ट्री में हो सकता है स्टार्टिंग के जो है 3 चैप्टर आ रहे हो, बायो में हो सकता है स्टार्टिंग के 5 चैप्टर आ रहे हो, तो और मैथ्स में बेटा इस तरह से कुछ अलग हो सकता है, हिंदी इंग्लिश भी कुछ अलग हो सकता है। तो बच्चों सबसे पहले तो आपको करना क्या है, सब्जेक्ट वाइज बेटा आपको अपना जो है सिलेबस देखना है कि आपको कितना प्रिपेयर करना है। अच्छा बच्चों एक बात और भी है, ये नहीं सोचना है कि अगर 5 चैप्टर आ रहे हैं तो मुझे पांचों प्रिपेयर करें, नहीं, अगर 5 चैप्टर आ रहे हैं तो आप किन्हीं 4 चैप्टर को पकड़ लो, उन 4 चैप्टर को इतने अच्छे से पढ़ो कि यार उससे कुछ भी सवाल आ जाए आप कर ले जाओ, है ना। यानी बच्चों हमें करना क्या है, सबसे पहले तो हम अपना टारगेट बना लेंगे कि नहीं 15 दिनों में मुझे पढ़ना कितना है। अगर आपको यही नहीं पता होगा कि इन 15 डेज में मैं कितना पढ़ूंगा तो बच्चों बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी, राइट। तो पहले बेटा हमें करना क्या है, टारगेट बना लेना है किस चीज का, सिलेबस का, कि हमें कितना सिलेबस कवर करना है। बच्चों अब हमारा सेकेंड टारगेट क्या होना चाहिए बेटा, हम सेकेंड टारगेट बनाएंगे 5 डेज का। बच्चों मैं फाइव फाइव बेटा डेज की जो है स्ट्रेटजी बेटा आपको बताऊंगी, राइट। तो बच्चों हम लोग क्या करेंगे बेटा, फाइव डेज़ के लिए प्लान करेंगे। हम बच्चों पूरा पंद्रह दिन के लिए एकदम से प्लान नहीं करेंगे, हम पहले पाँच दिन का प्लान करेंगे। अगर मान लो हमने सोचा कि पाँच दिन में हम चार चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे, अगर मान लो ना हो पाए तो बेटा हमारे अगले जो पाँच दिन होंगे बेटा उनको हमें अलग तरह से बेटा प्रिपेयर करना पड़ेगा। तो बच्चों ये स्टार्टिंग के बेटा जो इनिशियल फाइव डेज़ हैं आपको उन्हें प्लान करना है। बच्चों देखो आप में से बहुत सारे बच्चे हो सकता है कि इस बात को ना फॉलो करें, बट बच्चों मैं ऐसे ही फॉलो करती थी कि जब मेरे पास बर्डन ज़्यादा होता था, दिन कम होते थे, तो बच्चों मैं जो है ना डे वाइज सब्जेक्ट को बांट लेती थी। इट्स लाइक कि बच्चों मान लो मेरे पास पाँच दिन है, ठीक है, तो बच्चों मैंने क्या किया, मैं जो है तीन दिन पूरे पूरे मैथ्स को देती थी, क्योंकि यार मुझे मैथ्स से डर लगता था, है ना। तो बच्चों मुझे जो है मैथ्स को प्रिपेयर करने में क्या चाहिए भाई, मुझे तीन दिन चाहिए, तो अब मैं उन अगले तीन दिन सिर्फ और सिर्फ मैथ्स ही कंप्लीट करने वाली हूँ। और बेटा उस दिन क्या किया, मैंने जो है एक दिन पूरा दे दिया फिजिक्स को, है ना, मैंने एक दिन पूरा दे दिया केमिस्ट्री को कि यार मैं इन पूरे एक दिन में सिर्फ और सिर्फ फिजिक्स के जितनी भी चीज़ें, जितने लेसन हैं, जितने भी चैप्टर्स हैं, सबको प्रिपेयर करूंगी। सुबह से शाम सिर्फ और सिर्फ फिजिक्स ही पढ़ रही हूँ ना। अब बच्चों इससे क्या होगा, मान लो मैंने जो है एक दिन में, मान लो मैंने एक ही चैप्टर कंप्लीट कर पाया, मैं ये मान के चल रही हूँ कि मान लो मुझे एक दिन में एक ही चैप्टर कंप्लीट कर पाई तो क्या हुआ, अगले पांच दिन में क्या करूंगी मैं, अगले पांच दिन में जो है फिर मेरा एक चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन वो चैप्टर तो बहुत अच्छे से कंप्लीट होगा ना। और क्या पता स्टार्टिंग चैप्टर तो वैसे ही छोटे होते हैं, तो आप आराम से एक दिन में दो चैप्टर तैयार कर ही सकते हो। मान लो आपने जो है स्टार्टिंग का जो पांच दिन है उसमें क्या किया, आपने दो चैप्टर तैयार कर लिए, अगला बेटा जो पांच दिन मिलेगा उसमें आपने क्या किया, उसमें बेटा आपने अगला एक, अब देखो जब आपके पास पूरा एक दिन है एक चैप्टर को तैयार करने के लिए, तो बच्चों आपकी जो एफिशिएंसी है वो अलग लेवल की दिख रही होगी, हमारा दिमाग नहीं भटकेगा कि यार लाओ मैथ्स पढ़ लें क्या, लाओ केमिस्ट्री पढ़ लें क्या। तो अगर आप बेटा डे वाइज सब्जेक्ट को बांट लोगे और आपने डिसाइड कर लिया कि यार नहीं मुझे इन पांच दिन में तीन दिन मुझे सिर्फ और सिर्फ मैथ्स या बायो कंप्लीट करनी है, एक दिन मैं केवल फिजिक्स को दूंगा, मैं एक दिन केवल केमिस्ट्री, और, और अलग भी कर सकते हो। मान लो तुम्हारा मैथ्स का सिलेबस कंप्लीट है तो तुमने दो दिन फिजिक्स को दे दिए या तुमने दो दिन केमिस्ट्री को दे दिए। अब मैं इसमें करूंगी क्या बेटा, मैं एक चीज, एक जो बहुत बड़ा काम बेटा करने वाली हूँ वो क्या करूंगी कि मैं उस पूरे दिन के एंड में, मैं जैसे मान लो मैंने आज एक चैप्टर कंप्लीट किया, तो मैं क्या करूंगी, मैं जिस चैप्टर को कंप्लीट करूंगी, पढ़ूंगी बेटा, मैं उसके हाल के हाल क्या बना लूंगी, उसके ही बेटा मैं जो है हाल के हाल शॉर्ट नोट्स, शॉर्ट नोट्स मतलब कि ये मतलब नहीं है कि नहीं दो तीन पन्ने भर रहे, नहीं, मैंने क्या किया, एक पूरा एक सिंगल पेपर में मैंने सारी बातें बहुत ही छोटी छोटी लाइन में लिख डाली कि इसमें ये फॉर्मूला है, या बच्चों हम इसको सीधा एक फॉर्मूला शीट भी कह सकते हैं। अब ये मैं किसके लिए प्रिपेयर कर रही हूँ, ये मैं एग्जाम दिन के लिए प्रिपेयर कर रही हूँ। चूंकि मैंने उस एक दिन बहुत ही अच्छे से पढ़ा हुआ है उस एक चैप्टर को, तो मुझे पूरा डिटेल में समझ में आ गया है कि यार इस चैप्टर में कितने फॉर्मूले हैं, कौन कौन से कॉन्सेप्ट हैं। अब अगर मैं इस फॉर्मूला बेटा शीट को बना लूँ तो क्या होगा बेटा, मेरी बहुत ही हेल्प हो जाएगी। अब आप कहोगे मैम हम चैप्टर को कंप्लीट कैसे करें, या हम नोट से प्रिपेयर करें या फिर जो है हम किताब से प्रिपेयर करें। बच्चों देखो, जब हमें कम दिन में कम टाइम में ज़्यादा सिलेबस कंप्लीट करना होता है तो हम बुक्स के बुक्स के साथ नहीं जाते हैं। हम किसके बेटा साथ जाते हैं? हम जाते हैं अपने नोट्स के साथ। आपने जब अब तक जितने भी नोट्स बनाए हैं, जितने भी सवाल करे हैं, उन पर फोकस करो। बच्चों सेकेंड थिंग क्या है बेटा, मैं चैप्टर्स को कैसे प्रिपेयर करूंगी? बच्चों मैं चैप्टर्स को दो तरह से प्रिपेयर करूंगी बेटा। पहला तो मैं क्या करूंगी, जो इंपॉर्टेंट थ्योरी है, है ना, उसको कंप्लीट कर लूंगी बेटा। जो इंपॉर्टेंट डेरिवेशंस हैं, है ना बेटा, उनको प्रिपेयर कर लूंगी। अच्छा देखो बच्चों, एक चीज और भी है, अगर आप किसी एक दिन में एक चैप्टर को ही फोकस कर रहे होगे तो आपके पास बेटा क्या होगा, आपको प्रॉपर समझ में आ रहा होगा यार इस चैप्टर में इतनी थ्योरी है, इतना डेरिवेशन है। अगर तुम ये सोचते हो दो घंटे फिजिक्स पढ़े, लाओ दो घंटे केमिस्ट्री पढ़े, तो बच्चों ये स्ट्रेटजी शायद है कि लास्ट के दिनों में काम नहीं आती है। तो बच्चों इसलिए बेटा मैंने बोला कि हम लोग क्या कर रहे हैं, फिफ्टीन डेज को हम बेटा जी पांच पांच के सेट में तोड़ेंगे। तो बच्चों मैंने क्या किया बेटा, मैंने जो है थ्योरी कंप्लीट करी, डेरिवेशंस कंप्लीट करे, और बच्चों मैंने क्या किया बेटा, साथ में ही बच्चों जो मैंने न्यूमेरिकल्स थे, है ना बेटा, न्यूमेरिकल्स को लगा कर देखना बहुत ज़रूरी है बच्चों। ज़्यादा न्यूमेरिकल नहीं तो कम से कम एक चैप्टर के बेटा आप क्या करो, कम से कम बेटा पंद्रह से बीस न्यूमेरिकल। देखो जब आप फिफ्टीन टू ट्वेंटी का टारगेट रखोगे तब जाके कहीं दस न्यूमेरिकल कर पाओगे, राइट। इससे और देखो सेम टाइम सेम टाइप के न्यूमेरिकल नहीं करने कि हाँ सेम टाइप के ही बीस न्यूमेरिकल करो, नहीं, अलग अलग टाइप के बेटा। मात्र अगर तुमने दस क्वेश्चन भी कर लिया ना अलग अलग टाइप के, तो तुम्हारे जो है बेटा जी दस से बेटा बीस सवाल तो ऐसे ऐसे तुम्हारे हो गए, है ना, तैयार ऐसे ही तैयार हो गए। तो बच्चों करना क्या है आपको, बच्चों जो है न्यूमेरिकल्स प्लस बच्चों थ्योरी बेटा डेरिवेशन भी कंप्लीट करना है, राइट। अब आप इसको कहाँ से करोगे, आप अपने नोट्स के पास जाओगे। आप बेटा जो है अगर कहीं पर अटक रहे हो, कोई कॉन्सेप्ट नहीं आ रहा, तो मात्र उसका ही वीडियो लेक्चर देखोगे। अब ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप जो है पूरा जो है अगर मान लो कोई चैप्टर है, मान लो वो पांच लेक्चर्स में कंप्लीट हुआ तो पूरे पांच लेक्चर देख रहे हो, नहीं, आपने पहले पढ़ के रखा हुआ है ना मेरे भाई। तो बच्चों हम लोग क्या करेंगे बेटा, हम जो है फाइव डेज प्लान बनाएंगे बच्चों। अब इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यह है कि यार हम लोग ना बहुत ज़्यादा जो है ना HALF YEARLY EXAMS को ऐसे लेते हैं, यार ठीक है देखा जाएगा, हम एग्जाम के एक दिन पहले पढ़ लेंगे। अगर आप एग्जाम के एक दिन बेटा लेके बैठोगे ना, आपको यही समझ नहीं आएगा हमें कितना सिलेबस कवर करना है। अगर बच्चों देखो, आप देखो सिंपल सी बहुत ही आसान सी स्ट्रेटजी है, इस बेटा स्ट्रेटजी को अपनाओगे ना तुम्हें साफ साफ बेटा तुम्हें पूरा क्लियर दिख रहा होगा इस चैप्टर में कितना पढ़ना है, इस चैप्टर से कैसे सवाल आ सकते हैं, इस चैप्टर में जो है क्या क्या फॉर्मूलेज हैं, क्या क्या कॉन्सेप्ट है, कैसे मुझे फॉर्मूला शीट बनानी है। तो बच्चों आपको भी यही करना है कि आप बेटा जी क्या करो, अपने बेटा दिन को पहले तो अपना सिलेबस बेटा देखो टारगेट करो कि मेरा सिलेबस है कितना, किस सब्जेक्ट में मुझे कितना प्रिपेयर करना है। पूरे चैप्टर को कंप्लीट करने की जरूरत नहीं है, पांच चैप्टर अगर आ रहे हैं तो उनमें से चार को पढ़ो, बाकी बच्चों जो है उन चार को क्या करो बेटा डिवाइड कर दो, डे वाइज डिवाइड कर दो। और बेटा कंप्लीट फिफ्टीन डेज का टारगेट नहीं बनाना है। और बच्चों आप सबको बेटा जी कम से कम बेटा ये ध्यान रखना है कि अगर संडे मिल रहा है तो बच्चों संडे को हम क्या करेंगे, उस एक संडे में बेटा हम हर सब्जेक्ट को एक बार क्विक रिवीजन करेंगे। बच्चों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। अगर बेटा आप क्या कर रहे हो, आपको बेटा इन 15 डेज में, मान लो बेटा मैं मान के चल रही हूँ कि मान लो मुझे जो है इन 15 डेज में दो संडे भी मिल गए, मान लो हमें कोई छुट्टी मिल गई है ना, तो मैं क्या करूंगी बेटा इन छुट्टी में मैं क्या करूंगी बेटा, जितना मैंने जो है इन सब्जेक्ट्स में तैयार किया हुआ है उसका एक बारी क्विक रिवीजन कर लूंगी। बेटा क्या करूंगी मैं जो है क्विक रिवीजन कर लूंगी। बस बच्चों तुम्हें इतनी ही साधारण सी स्ट्रेटजी बेटा अपनानी है और फिर बच्चों आप देखिएगा कि आपका कोर्स जो है बेटा आपका सिलेबस कैसे तैयार होता है। बेटा मैं फिर बोल रही हूँ सारे सब्जेक्ट्स को एक साथ बेटा अगर लेके भागोगे नहीं हो पाएगा। अब बच्चों आपको लग रहा होगा मैम पढ़े कहाँ से बेटा, इसके लिए तुम्हारा आगाज बैच है। आगाज बैच बेटा 2.0 क्लासेस चल रही हैं, अगर तुमने ज्वाइन नहीं किया है बेटा ज्वाइन कर लो, क्योंकि बेटा वहां पर भी फिर लेट हो जाओगे। अभी बेटा तुम्हारे पास मौका है कि शायद है कि तुम अच्छा कर पाओगे अपने एग्जाम्स में। तो बच्चों अगर कोई डाउट है इस चीज को लेकर के तो zero one two four seven one five eight two five zero पे आपने कॉल करना है। और बच्चों देखो ये बेटा जो है ना बैच आपकी बेटा जो है HALF YEARLY EXAMS हो, चाहे बेटा जेई नीट हो, चाहे बेटा जो है आपका बेटा कोई भी एग्जाम हो, उसके लिए बेटा आपको जो है पूरी कंप्लीट तैयारी यहाँ पर आपको मिलेगी। तो बच्चों मैं आपसे मिलूंगी अपनी क्लासेस में, तब तक के लिए bye bye and take care. और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग स्ट्रेटजी को फॉलो करके अपने HALF YEARLY EXAMS में बहुत अच्छे मार्क्स लाओगे। Bye bye and take care.